प्रेशक नवजो सिंग सिद्धू हो और तो यह वो पाकिस्तान के हक की घल बात करता है तो वो देश से गदारी करता है मैं सबचा हूँ तो इसलिए सिद्धू साहब ने जो बात कही है यह कांग्रस पार्टी को इनको पार्टी से नकालना चाहिए क्योंकि इनके प्रेजडेंट रहूल गांदी ने तो सफोर्ट किया हैं हम अकठे हैं मोदी साहब को पूरी पावर देते हैं को जो मर्दी करें और यह उस तरह की बार करें क्योंकि पीच में सिद्धू में पीच में पकाइदा मार्कल्स को का अगया भी अकाली जो है उड़ा बाहर का रास्ता है आपको लगता भी ठाई सही वेबार था देखे जो ए यह इस्यू है यह तो बहुत बड़ा इस्यू है चोटे इस्यू होते हैं जो स्टेट लेवल के जंग के एक किसी एक सेक्षिन के यह तो सारे देश का बड़ा मसला है इसलिए इसको लेना चाहिए और जो सिंग सिद्धू के खिलाफ एक्षिन का और बजट पेस किया जा रहा है और मैं तो ही अभी आया हूं मैंने कोई देखा नहीं है क्योंकि मेरी ठीक नहीं थी तो मु परदाइश के सारे पंजाबी जिनने भी है उसने हां इस्यूंदी है इस बात भी गाल हुए है तो आड़े वलो उठे पाकिस्तन पर इना जाइज सिगा ओधो करतार परदाइश की तो मुद्धे ते गई साने नवजोसिंग सारे आदे सान के एदू बड़ाइश का दी जि जो को अच्छा काम होता है हम उसको अच्छा कएते हैं जो बुरा होता है इतसे बुरा दोर को हो नहीं सकता होरा हिंदोस्तान पर ऑल्भे बुदाब करे शोर सिरुख वे एक हावत है वेरी मित ना होवे पतन की हो गया जो तहीं कि उन्हों पूरा उदिनाल जन ना कीती जाए जब को हो रहा मतला होन मोधी साहब नू ये साधे वास्ते डू अड़ा ही था मसले समझें आप इंच मैं करें जिस तरह से बार-बार वो अभ्यान बाजी कर रहे हैं कौन देखे इस से काम और सजा नहीं और मैं तो कहूंगा कि इससे आगे जाना चाहिए देश-पग्ती के खलाफ जिसने प्यान दिया है उस पर केस रिजिस्ट्र होना चाहिए दो देश का मसला है तो सेंट्रल का के सारी पार्टी जो हैं देश की उन्होंने कठे होके यह कहा जब इस तरह की पूजीशन होती है तो देश अकठा होता है सारी पार्टी अब कोई प्राब्लम नहीं कि कौन किस पार्टी का है कौन पर सर्तुसी निरेंदर मोदी सरकानों की अपील करना चाहोगे पाकस्तान के जा एक्शन लेना चाहिए देखो यह उना नहीं देखना है क्योंकि एजी चीज है कि मुल्क था फैसला है यह ही एस टू स जानेवाजी जानेवाजी जानेवाजी